नमस्कार दोस्तों, STUDY WITH MASTI चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और आज के दैनिक रोजगार समाचार में हम लोग देखेंगे कि सचिवालय में कंप्यूटर सहायक के 300 पद खाली। आज के देखिए अमर उजाला की ये न्यूज़ है, इसमें लिखा है सचिवालय ने सचिव सचिवालय संघ ने सचिवालय में सीधी भर्ती के रिक्त करीब 300 कंप्यूटर सहायकों के पदों को भरने की मांग की है। सचिवालय संघ के कार्यकारिणी सदस्य अखिलेश कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि काफ़ी पहले 144 कंप्यूटर सहायकों के पदों का भर्ती प्रस्ताव सचिवालय प्रशासन विभाग ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा था। आयोग अभी तक इन पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन नहीं निकाल सका है। इसके अलावा 150 से अधिक पद और रिक्त हो गए हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री से सभी 300 रिक्त पदों पर भर्ती कराने के लिए शासन व आयोग को निर्देश निर्देशित करने का आग्रह किया है। श्रीवास्तव ने बताया कि उन्नीस सौ निन्यानवे में सचिवालय में चार सौ सत्ताईस टंकण वर्तमान में कंप्यूटर सहायक की टंकक उसको कहते थे कि नियुक्ति की गई की गई थी। अब ये सभी समीक्षा अधिकारी बन चुके हैं। सीधी भर्ती के कंप्यूटर सहायकों की दोबारा कोई भर्ती नहीं की गई। केवल मृतक आश्रितों व चतुर्थ श्रेणी से पदोन्नति कर्मियों से कंप्यूटर सहायक के पदों को भरा जा रहा है। तो ये बताया गया है। तो आप ये देखिए कंप्यूटर सहायक से सीधे समीक्षा अधिकारी तक जा सकते हैं। देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे वाला जो है अब समीक्षा अधिकारी बन चुका है। तो ये दोस्तों चलिए अगली खबर पर चलते हैं। तो अपना तैयारी तेज रखिए, चुनावी साल है, भर्ती आएंगे इस साल। ये अगली खबर ये है कि कट ऑफ प्राप्तांक की सूचनाएं देर से देने पर घिरा आयोग। आर ओ आर ओ परीक्षा के अभ्यर्थियों ने उठाए सवाल, नियुक्ति की संस्तुति के बाद जानकारी देने के निर्णय से संतुष्ट नहीं अभ्यर्थी। देखिए इसमें क्या है, चयनित व असफल अभ्यर्थियों के बीच भेदभाव क्यों? तो यहाँ पर लिखा है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने समीक्षा अधिकारी भर्ती दो हज़ार सोलह का रिजल्ट तो जारी कर दिया, लेकिन अभ्यर्थियों के कट ऑफ अंक और प्राप्तांकों की जानकारी नहीं दी। आयोग की ओर से जारी विज्ञप्ति में स्पष्ट किया गया है कि कट ऑफ एवं प्राप्तांकों को सूचनाएं अभ्यर्थियों को नियुक्ति के संस्तुति भेजने के बाद दी जाएगी। का ये यही अभ्यर्थी सवाल उठा रहे हैं कि आयोग कट ऑफ अंक और प्राप्तांक अभी भी सूचनाएं देने से क्यों कतरा रहा है। अभ्यर्थियों की मांग है कि कट ऑफ अंक और प्राप्तांक की सूचनाएं आयोग की अपनी वेबसाइट पर तत्काल जारी करे। आयोग ने आर ओ आर ओ तीन सौ तीन पदों की सब था वो, इसमें तिरालीस पद खाली रह गए थे।
इसमें ये कहा गया है कि आप समय से कट ऑफ अंक दे दीजिए ताकि विद्यार्थी अपना मूल्यांकन कर सकें। अब इतना लेट देते हैं कि समय बीत चुका होता है, निकल चुका होता है विचार करने का, ठीक है ना। आप उसमें लिख देते हैं नोटिस में कि सूचना के अधिकार के तहत आप मत मांगिए, हम जारी कर देंगे, लेकिन आप ऐसा करते नहीं हैं। तो ये विद्यार्थियों का आरोप है। चलिए अगली खबर पर चलते हैं दोस्तों। ये देखिए, समस्या बहुत समय से चल रही थी। उच्च शिक्षा नौकरी के लिए दोष न, दोष या अवगुण नहीं, सुप्रीम कोर्ट। ऐसा देखा जा रहा था कि जेई के पद में, जेई की भर्ती में जो है बीटेक वालों को अलाउ नहीं करता था। यही हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश का सर, ये न्यूज है ये वहाँ से, और हिमाचल हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने पलटा लिखा है। कहा जेई पद के लिए बीई बीटेक की डिग्री होना रुकावट नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा कि उच्च शिक्षा या योग्यता को नौकरी पाने के लिए अवगुण या दोष नहीं माना जा सकता। शीर्ष अदालत ने हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के आदेश को खारिज करते हुए बीई बीटेक डिग्रीधारियों को राज्य बिजली बोर्ड में जूनियर इंजीनियर के पदों पर नौकरी के लिए आवेदन करने की इजाज़त दे दी। जस्टिस यू ललित और जस्टिस एस रविंद्र भट्ट की पीठ ने पाया कि नियुक्ति में बड़ी हिस्सेदारी सीधी भर्तियों की होती है। वहीं प्रमोशन से भरे जाने वाले उच्च पद यानी सहायक अभियंता के लिए सीधी भर्ती छत्तीस फीसदी तक ही होती है, छत्तीस फीसदी तक ही होती है। बाकी चौंसठ, बाकी जो है, बाकी चौंसठ फीसदी में विभिन्न उप कोटा फीडर कैडर के निर्धारित किए गए हैं। इनमें सबसे अधिक हिस्सेदार जूनियर इंजीनियर की होती है। पीठ ने अपने आदेश में कहा, यह दिखाता है कि इस नियम को बनाने का मकसद डिग्रीधारियों को जूनियर इंजीनियर के पद पर विचार करने से दूर रखना नहीं है। तो चलिए आगे देखते हैं। राज्य सरकार की दलील मानी। पीठ ने सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से पेश additional advocate general Abhinav Mukherjee की इस दलील को स्वीकार कर लिया कि बोर्ड को जूनियर इंजीनियर के पद के लिए न केवल डिप्लोमा को बल्कि डिग्रीधारियों को भी नियुक्ति पाने का अधिकार है। तो ये बात सही है, ये उत्तर प्रदेश में भी चल रहा है बहुत समय से, इसका मतलब कि अब यहाँ पर भी बदलेगा नियम। चलिए अगली खबर पर चलते हैं दोस्तों, और ये बदलना चाहिए था। ऐसा देखा जा रहा था कि जेई में जो है केवल डिप्लोमा वाले अपने में लड़ भिड़ करके सिलेक्शन हो जाता था और जो बीटेक करता था उसको फॉर्म भरने की अनुमति ही नहीं दी जाती थी, लेकिन देना चाहिए। आप पीएचडी कर लें, इसका मतलब ये नहीं कि आप बीए लेवल का और इंटर लेवल का फॉर्म ना भरें, ये खामी है। चलिए दोस्तों अगली खबर पर चलते हैं। ये देखिए अगली खबर है, शासन ने मांगी परीक्षा कार्यों की रिपोर्ट। इसमें लिखा है, निरीक्षण में मिली खामियों का सत्रह तक होगा निस्तारण, निरीक्षण और पर्यवेक्षक के लिए नामित हुए अधिकारी। तो ये जो है हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की जो परीक्षा होने उसके संबंधित खबर है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा से संबंधित कार्यों के अनुश्रवण की रिपोर्ट तैयार की गई है। निरीक्षण के दौरान मिलने वाली खामियों का निस्तारण करने के बाद यह रिपोर्ट शासन को भेजी जाएगी। निरीक्षण एवं पर्यवेक्षक के लिए विभिन्न जिलों के जिलों में अधिकारियों को नामित किया गया है। शासन को यह रिपोर्ट सत्रह अप्रैल तक उपलब्ध कराने को कहा गया। प्रयागराज में तो ये बात वही है जो चुनाव है, और ये चुनाव नहीं, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा है। जब जानते हैं कि आठ मई से वो भी परीक्षा शुरू होने वाली है तो उसकी भी तैयारी जरूरी है। चलिए अगली खबर पर चलते हैं। आप जिसको जो इससे संबंधित होगा उसको पास करके वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। चलिए अगली खबर पर चलते हैं। अगली खबर यह है कि यूपी में सर्वाधिक इतने मरीज पाँच और जिलों में लगा रात्रि कर्फ्यू। तो प्रयागराज में इतने नए कोरोना मरीज मिले, सात लोगों की मौत। एक दिन में एक दशमलव तीन पाँच लाख संक्रमित। शनिवार देर रात राज्यों से आए आंकड़ों के अनुसार एक दिन में एक लाख पैंतीस हज़ार मरीज मिले, जबकि सुबह आठ बजे तक चौबीस घंटे में इतने नए केस आए। सक्रिय मरीज दस लाख पार। इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश भी संक्रमित। इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए। कोरोना के नोडल अफसर इसकी पुष्टि की। चलिए आगे देख लेते हैं। तो ये कोरोना जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। एमपी के बारह शहरों में बाईस तक लॉकडाउन। मध्य प्रदेश में इंदौर, जबलपुर, उज्जैन, बड़वानी ये सब जो है 22 अप्रैल तक आगे बढ़ा दिया गया है। लॉकडाउन को बारह बाईस अप्रैल तक। लॉकडाउन के अलावा विकल्प नहीं। उद्धव ठाकरे। महाराष्ट्र में शुक्रवार से सोमवार तक सुबह सात बजे तक लॉकडाउन जारी है। इसी बीच महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा, राज्य के हालात बदतर हो गए हैं। यहाँ सात से चौदह दिन की दिन के सख्त लॉकडाउन लगाने के अलावा कोई विकल्प नहीं नजर आ रहे हैं। तो यही है। यूपी में शनिवार को सर्वाधिक कितने मरीज इतने ये सब देख लीजिए। बहुत ही तो ये खबर इसलिए महत्वपूर्ण थी कि देखिए जान से बढ़कर कोई चीज़ें नहीं है। पढ़ाई और जो भी जॉब है, अगर हो सके विकल्प हो तो आप कोरोना से अपना अच्छे से बचाव करिए। चलिए अगली खबर पर चलते हैं दोस्तों। वह टी टी सर्वर धीमा होने से फर्स्ट टी टी पी टी के आवेदन। तो अभी सर्वर की समस्या सुलझी नहीं है। देखा जा रहा था कि अभी इसको डेट को आगे बढ़ाया गया था। सर्वर धीमा होने के कारण अभ्यर्थियों ने टी टी पी टी के ऑनलाइन आवेदन फंस गए हैं। अभ्यर्थी परेशान है कि आवेदन की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई तो वे भर्ती से वंचित हो जाएंगे। इस मामले युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह ने माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के अध्यक्ष पद के लिखकर सीएम और डिप्टी सीएम को ट्वीट कर अपनी शिकायत दर्ज कराई। अनिल सिंह ने मांग की कि डेढ़ करोड़ रुपए खर्च करने के बाद भी बार बार वेबसाइट के क्रैश होने की जांच कराई जाए। तो ये जो है देखा जा रहा था कि अभी टी टी पी टी की डेट बढ़ाई गई थी, लेकिन उसके बाद भी सर्वर धीमा चल रहा है। चलिए अगली खबर पर चलते हैं दोस्तों।
अगली खबर, पंचायत चुनाव बाद होंगी वार्षिक परीक्षाएँ। राज्य विश्वविद्यालय की सेमेस्टर परीक्षाएँ पूरी, अब वार्षिक परीक्षाओं का इंतजार। तो ये <clears throat> राज्य विश्वविद्यालय हैं, उसमें जो विद्यार्थी पढ़ रहे हैं उनकी परीक्षाएँ कराना जरूरी है। तो देखिए लगे रहिए, अगली खबर पर चलते हैं, इसको देख लीजिएगा आप लोग वीडियो को पास करके। अगली खबर है, छात्रवृत्ति घोटाले की जांच ई ओ डब्ल्यू या एस I T से। मथुरा में छात्रवृत्ति घोटाले की जांच आर्थिक अपराध अनुसंधान संगठन या विशेष जांच दल से कराने की सिफारिश की गई। समाज कल्याण निदेशक राकेश कुमार ने इस संबंध में शासन को भेजे पत्र में कहा कि अनियमितता बड़ी है, विभागीय स्तर पर सीमित समय में सभी तथ्यों की सही से जांच संभव नहीं है। निदेशक मथुरा, मथुरा, मथुरा में इतने स्तर पर दस छात्रवृत्ति प्रतिपूर्ति धनराशि में का अनुरोध किया। पत्र में उन्होंने कहा कि मथुरा में आईटीआई और पॉलिटेक्निक के छात्रों को दी गई छात्रवृत्ति में अभी तक इतने करोड़ गबन सामने आ चुके हैं। बाईस करोड़ और नौ दशमलव इतने करोड़ रुपए गबन आ चुके हैं। इसके अलावा निजी फार्मेसी संस्थान, आयुर्वेद यूनानी संस्थान में संचालित। तो ये जो है पर देख रहे हैं कि एक तरफ विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति मिल नहीं रही है और जो फॉर्म भरे थे विद्यार्थी उनका सब लोग सबका रिजेक्ट हो कर दिए लोग और उसके बाद ऊपर से घोटाला कर रहे हैं। तो इसकी जांच होनी चाहिए, ये जो बात सामने आनी चाहिए कि और इसके दोषियों पर सख्त सजा होनी चाहिए। विद्यार्थी जो वो पढ़ाई लिखाई से जुड़े हैं उनको गुमराह करके स्कूल वाले ऐसा कर रहे हैं। चलिए अगली खबर पर चलते हैं दोस्तों। देखिए अगली खबर है कि अब सरकारी विभाग और चयन आयोग भी सूचीबद्ध कर सकेंगे भर्ती एजेंसियां। इससे ये निकल के आ रहा है कि यहाँ पर भर्तियाँ जो है जल्दी होने वाली हैं और चयन आयोग भी सूचीबद्ध कर सकेंगे भर्ती एजेंसियाँ। तो ये दोस्तों इसको देख लीजिए और लगे रहिए। मूल तत्व तो पढ़ाई है, पढ़ाई आपसे बरकरार रहे, इसी के लिए सब कुछ कोशिश की जाती है दोस्तों, ताकि आप उत्साहित होकर के पढ़ते रहें। भर्तियां जरूर होंगी, परीक्षा परीक्षाएं जरूर होंगी, आप लोग पढ़ते रहिए। चलिए आज की खबर में इतना ही, मिलते हैं अगली खबर में, तब तक के लिए धन्यवाद।